बड़ी ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट Big Bold Brokerage Vamakshi हम तक लेकर आई हैं। आइए उनसे जुड़ते हैं।
जी बिल्कुल, आज का Big Bold Brokerage है jubilant foodworks के ऊपर हम देख रहे हैं कि Macquarie की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और लार्जली ये हाईलाइट कर रहे हैं कि 2011 का जब क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था तो quarterly same store sales growth में एक अच्छा पिकअप नजर आया था, मगर 2019 का जो वर्ल्ड कप हुआ था यहाँ पर डिमांड रिलेटिवली म्यूटेड रही थी। अब अगर हम देखें तो कंपेटिटिव इंटेंसिटी है ये बढ़ चुकी है, तो लार्जली रिस्क ये है कि same same store sales growth muted रह सकता है 2019 की तरह। डिमांड आउटलुक काफ़ी अनसर्टन है, इन्वेस्टमेंट्स भी इन्हें करने होंगे अगर उन्हें अपना डाइन इन का जो शेयर है उससे रैंप अप करना है, और इनफैक्ट जो एलिवेटेड स्टोर एडिशन जो कंपनी कर रही है इसी के चलते ईपीएस को भी इन्हें रिस्क नज़र आता है। तो ऑल इन ऑल उनका कहना है कि Macquarie ने अपनी jubilant foodworks पर अपनी अंडर परफॉर्म की राय को बरकरार रखा है। Target प्राइस उन्होंने दिया है थ्री हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ प्रति शेयर का।
फूड पर Macquarie की रिपोर्ट और ये स्टॉक हम कई दिनों से, शुक्रिया वमाक्षी, ये स्टॉक और ये स्पेस हम डिस्कस भी कर रहे हैं पिछले कई दिनों से कि क्यूएसआर स्पेस में जो मूव बनी हुई है, क्योंकि आगे बड़े बड़े इवेंट्स हैं, क्रिकेट मैच है और आगे फेस्टिवल सीजन है, तो ऐसे समय पे क्या खाने पीने की चीज़ों की डिमांड बढ़ जाती है। क्रिकेट के समय तो ये चीज़ें ज़्यादा इनकी डिमांड भी होती है। तो jubilant Food, दिव्यानी इंटरनेशनल, इन सब स्पेसेस में ऑलरेडी अच्छी मूव है और Macquarie की रिपोर्ट में भी jubilant Food को लेकर पॉजिटिव ट्रिगर्स की यहाँ बात की जा रही है। एक बार इस स्पेस पे एक टेक्निकल राय भी ले लेते हैं। Jubilant Food हो, Devyani international, for that matter Sapphire जैसे स्टॉक्स में भी अच्छी मूव चल रही है। इसमें से कहां पर कौन से स्पेस में अब भी, कौन से स्टॉक में अब भी राइड करना चाहिए? कुणाल, कुश है हमारे साथ, कुणाल नहीं है, ठीक है, कुणाल चले गए हैं लेकिन कुश आ गए हैं। कुश, मॉर्निंग का क्यूएसआर स्पेस पे तो आप काफी ट्रैक रखते हैं, आपसे पहले भी डिस्कशन होती थी। Jubilant Food अब भी यहाँ से फ्रेश एंट्री बनती है?
तो प्रियंका देखिए, दो दिन पहले इसमें एक शार्प रनअप आया था और कल का जो प्राइस एक्शन था ये थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग की तरफ इंडिकेट कर रहा था। तो मैं कहूंगा यहाँ बाय ऑन डिप्स की रणनीति बना के रखें, यहाँ पे थोड़ा सा वेट करें। अगर आपको स्टॉक 525 के आसपास मिलता है तब इसमें आप, आप you know buying consider करें। एक दूसरा स्टॉक जो हमने अक्सर डिस्कस किया है वो है आरबीए रेस्टोरेंट ब्रांड एशिया। इस स्टॉक में एक अच्छी खासी you know up trend चल रही है। जो प्रॉफिट बुकिंग आया था वो भी 20 डे मूविंग एवरेज के आसपास ही आके you know थमा है और वहां से स्टॉक ने रिबाउंड दिया है। तो ये uh, मेरे रेडार पे रहेगा। यहाँ पे 128 और 132 के लक्ष्य के लिए बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जो है ये 119 के करीब रहेगा। तो आरबीए मेरे लिस्ट पे है। Jubilant फूड्स मेरे लिए बाय ऑन डिप्स ही रहेगा।
ओके ठीक है, बाइंग ऑन डिप्स रहेगा Jubilant Food वर्क। हालांकि रिपोर्ट अच्छी नहीं है जुबिलेंट के लिए, लेकिन फिर भी ठीक है।